Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, अभी जो सीरीज चल रही है वो लॉकवुड की सीरीज चल रही है, जिसका अब तक सीजन 1 आ चुका है। 8 एपिसोड है, 7 एपिसोड ऑलरेडी एक्सप्लेन हो चुके हैं और अपलोड हो चुके हैं। इसी के साथ आज बारी है इस बहुत ही अमेजिंग सीरीज के आखिरी एपिसोड की। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि बहुत सारी चीजें हुई थी जहाँ पे लॉकवुड और लूसी ने मिलकर उस बोन ग्लास को चुरा लिया था खुद की जान की बाजी लगा के, लेकिन जो जॉर्ज था न जाने वो किससे मिला हुआ था और उसने बातचीत करके उस ग्लास का किसी और से सौदेबाजी कर ली थी। इन्हीं सारे कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर 8 की यानी कि आखिरी एपिसोड की शुरुआत होती है। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि लूसी और लॉकवुड दोनों ही बुरी तरीके से गीले हो रखे थे, सड़कों पे चल रहे हैं और लूसी बहुत ज्यादा भड़की हुई है लॉकवुड पे कि न जाने किस बात का वो बदला ले रहा है उससे। उसने न जाने किस तरीके की एक शर्त लगाई थी फ्रिट्स वाले लड़कों से कि अगर वो चाहता तो बोन ग्लास सिर्फ और सिर्फ वही लेके रहेगा, कि इसको वही सुलझाएगा, लेकिन इसके चक्कर में इन लोगों की जान कभी भी जा सकती है, तो आखिर ये इस तरीके के रिस्क लेते ही क्यों है। वो लॉकवुड पे भड़की हुई थी कि अगर वो इस तरीके से काम करेगा तो वो लाइफ में कभी जिंदा भी नहीं बचेंगे ये सारी चीजें करने के लिए। लॉकवुड उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन लूसी बिना बात सुने यहाँ से चली जाती है। लूसी खुद के कमरे में जाती है, रेडी वेडी हो चुकी थी और जो लॉकवुड ने उसे गले का नेकलेस दिया था वो उसे हटा के रखने वाली थी, लेकिन अब तक लॉकवुड खुद उसे बात करने के लिए आ गया था। लूसी किचन के अंदर थी और लॉकवुड उसे समझाने की कोशिश कर रहा था कि वो पहले इतना ज्यादा किसी के बारे में सोचा ही नहीं करता था क्योंकि कोई उसके बारे में नहीं सोचा करता था, लेकिन आज के बाद लॉकवुड ऐसी गलती कभी नहीं करेगा क्योंकि अब उसे फिक्र होने लगी है लोगों की और लोग भी है जो कि लॉकवुड की फिक्र करते हैं, कोई उसके लिए सोचता है, समझता है, जीता है, तो आज के बाद वो ऐसी गलती कभी नहीं करेगा। लूसी कुछ ही देर के अंदर शांत हो जाती है और लॉकवुड को माफ भी कर देती है इतनी बड़ी गलती के बाद में। उसके बाद ये दोनों ही मैरी की बुक पढ़ना शुरू करते हैं, जहाँ पे मैरी ने उस बोन ग्लास के बारे में बहुत कुछ लिखा था कि जो बेकर स्टाफ था उसे मैरी ने ही मारा था, लेकिन क्या उससे पहले उसने ग्लास देखा था या नहीं देखा था, ये एक बहुत बड़ी कहानी थी। तो आगे ये लोग पढ़ने की कोशिश करते हैं कि बेकर स्टाफ और उसके साथ में उसका एक शागिर्द भी था, जो कि दोनों ही मिलकर मैरी को पकड़ के बिठा देते हैं और उसके बाद में बोन ग्लास में देखने के लिए कहते हैं। बोन ग्लास में देखते ही मैरी पागल हो गई थी और उसके बाद में उसे ऐसा लगा कि बस उसे देखते ही जाए, देखते ही जाए, इल्यूजन होता ही जाए। खुद के बचाव के लिए ही उसने बेकर स्टाफ को जान से मार डाला था और उसके बाद से 10 साल बाद जाके वो रिकवर हुई है और उसने उस किताब के बारे में, बोन ग्लास के बारे में ये सारी चीजें लिखी। तभी यहाँ पे लूसी और जॉर्ज दोनों को ही क्लिक होता है कि अगर बोन ग्लास को ढंग से देखे जो पिक्चर के अंदर बना हुआ है तो गोल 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 सर्कल बना हुआ है। ये जब अपनी टेबल को क्लियर करते हैं तो देखते हैं कि पूरे के पूरे टेबल के ऊपर वही गोल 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 चीजें बनी हुई है, यानी कि जॉर्ज ने भी एक झलक देखी उस ग्लास की स्टार्टिंग के अंदर, तब से लेके अभी तक उसके ऊपर वो इन्फ्लुएंस हो रखा है और जॉर्ज न जाने गायब है, घर में भी तो नहीं है वो। इन दोनों को अब क्लिक हो चुका था कि जॉर्ज कहीं तो गायब है, जिसके बाद सीन जॉर्ज के ऊपर शिफ्ट होता है। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि जॉर्ज ने किसी से बात करी कि बोन ग्लास उसके पास आ गया है। जॉर्ज असल के अंदर पामेला से मिला हुआ था, उसने पामेला को बुला लिया था और वो डरा हुआ भी था कि हालांकि पामेला इस ग्लास के साथ में क्या करेगी। पामेला पूछती है ये ग्लास कहाँ से आया, तो जॉर्ज बताता है हमेशा की तरह लॉकवुड और लूसी हीरो बने, उन दोनों ने खुद की जान की बाजी लगाई और मैं बस इसे लेके आ गया। लेकिन पामेला ने जॉर्ज को बहुत ज्यादा हद तक इन्फ्लुएंस कर रखा था कि जो कुछ भी होगा कोई किसी का नाम याद नहीं रखेगा, सुनहरे अक्षरों में नाम लिखा जाएगा तो तुम्हारा, क्योंकि तुमने इतनी बड़ी चीज को डिस्कवर किया है। लॉकवुड बस न जाने क्यों पामेला की बातों में आता ही जा रहा था और उसके हाथ में वो उस बोन ग्लास को हैंडओवर कर देता है। अब यहाँ पे लूसी और लॉकवुड दोनों मिलकर उस जार से पूछने लगते कि बता आखिर तुझे क्या क्या पता है, लॉकवुड कहाँ पर है, वो किसके साथ गया है। ये जार बोलने लगता है कि मौत आ गई है, तुम सब लोग मरने वाले हो। जिस वक्त तुम दोनों अपने अंदर ख्यालों में खोए हुए थे उस वक्त तक तो जॉर्ज किसी और के साथ में था, उसे कोई और ले गया है। मैं तुम्हें सिर्फ एक ही शर्त पे सारी चीजें बताऊंगा जब तुम मुझे मेरे मास्टर से मिलवा दोगे। लॉकवुड और लूसी दोनों उस पर चिल्लाने लगते कि बता आखिर बात क्या है, तेरा मास्टर बिकरस्टाफ वो है कहाँ पर, सब कुछ बता, हम तुझे ले जाएंगे। आखिर के अंदर फाइनल हो चुका था कि ये सब लोग जॉर्ज को ढूंढने के लिए, यानी कि ये तीनों ही जॉर्ज को ढूंढने के लिए ग्रेवयार्ड में जाएंगे और जॉर्ज को ढूंढ के निकाल लेंगे। साथ ही मैंने अब ये भी पता चल गया था कि जॉर्ज के साथ में और कोई नहीं बल्कि पामेला मिली हुई है। पहले तो लॉकवुड को लगा था कि पामेला आखिर ऐसा क्यों करेगी। साथ ही मैंने ये भी पता चलता है कि इनके पास जितना भी एक्स्ट्रा सामान था वो भी कहीं ना कहीं खत्म होने लगा था, तो आखिर ये लड़ेंगे कैसे। ये दोनों एक दूसरे के ऊपर विश्वास करते हैं कि कुछ भी करके इन्हें ये जंग लड़नी है, जॉर्ज के लिए लड़नी है और उसे जिंदा ही वापस लेकर आना है। यहाँ दूसरी तरफ जॉर्ज और पामेला एक सीक्रेट रास्ते से सीधा बेसमेंट के अंदर पहुंच जाते हैं। ये एक तरीके की लिफ्ट थी। यहाँ गाड़ी के अंदर बैठे हुए लूसी और लॉकवुड दोनों एक दूसरे से झगड़ा कर रहे थे कि आखिर पामेला इनके साथ में क्या करने वाली है। जॉर्ज न जाने कब से इन्फ्लुएंस हो रखा था, लेकिन इन्होंने कभी ध्यान ही नहीं दिया। लूसी कह रही थी कि तुम अपनी ही बातों के अंदर इतने खोए हुए थे, तुम्हें अपने ही केस इतने ज्यादा सॉल्व करने थे कि तुमने जॉर्ज के ऊपर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। लेकिन पामेला इन चीजों का क्या कर सकती है, वो तो लेकिन अच्छी थी, उसे तो इन चीजों से बहुत प्यार था। लेकिन जब ये चीजें कनेक्ट करते हैं तो इन्हें पता चलता है कि पामेला ही वो इंसान थी जो कि स्टार्टिंग से उस बोन ग्लास को पाना चाहती थी। वो बस इस ग्रेवयार्ड के ओनर होने का नाटक कर रही थी। उसी ने ही जैक को काम दिया था और जैक ने जब उसी ग्लास को विंग्समैन को बेचने की कोशिश करी तो उसने जैक और उसके दोस्त को जान से मार डाला। यानी कि पामेला इतनी ज्यादा खतरनाक थी और ये सब कुछ एक प्री प्लान था। जॉर्ज तो बस फंस गया है। यहाँ पे जॉर्ज और पामेला उस ग्रेवयार्ड के बेसमेंट के नीचे जाने लगते हैं और आगे की तरफ बढ़ने लगते हैं। हालांकि जॉर्ज को कुछ भी नहीं पता था कि आगे क्या होने वाला है और पामेला उसे यहाँ तक क्यों लेकर आई है। पामेला बस डरने का नाटक कर रही थी। तभी इन्हें ऐसा लगता है कि कोई इनका पीछा करते करते यहाँ पे आ गया है। तो जॉर्ज पामेला को कहता है कि तुम बिल्कुल मत डरो, मैं हूं ना तुम्हारे साथ में, मैं देखकर आता हूँ कि आखिर आगे कौन है। लेकिन ऐसा लग रहा था कि पामेला तो खुद ही इन सब चीजों की वजह है। पामेला आगे चली गई थी, जॉर्ज पीछे जाता है और उसे पता चलता है कि फिट्स का एक लड़का किप्स, जिसने लूसी से भी बात करी थी, वो यहाँ पे एक आत्मा से लड़ने की कोशिश कर रहा है। लेकिन जॉर्ज को ये चीज फील होती है कि किप्स उसे देख नहीं पा रहा है उस आत्मा को और ढंग से मार नहीं पा रहा, और वो छुप के एक जगह पे बैठ जाता है। तभी जॉर्ज आता है और उसकी जान बचा लेता है उस आत्मा को एक ही शॉट के अंदर मार के। वो किप्स से कहता है कि आखिर तुम्हें हो क्या गया है, तुम्हें पता है कि तुम्हारी शक्तियां जा चुकी है। किप्स कहता है कि ये बात आज के बाद कभी किसी को मत बोलना, मुझे पता है कि आखिर मुझे क्या हुआ है, सब कुछ ठीक है मेरे साथ में। लेकिन जॉर्ज कहता है तुम उसे देख भी नहीं पा रहे थे, तुम उसे निशाना भी नहीं लगा पा रहे थे, क्या तुम्हें पता भी तुम्हारे साथ में क्या हुआ। लेकिन इतनी ही देर में यहाँ पे पामेला आ जाती है और किप्स के हाथ बांध देती है हैंडकफ से, साथ ही में उसके पीछे एक खंजर भी रखती है। यहाँ पे जॉर्ज कहता है कि एक मिनट, आप अपने साथ में ये चाकू छुरी और हैंडकफ्स क्यों लेकर आई है? जहाँ पे पामेला कहती है कि नहीं, वो तो मैं बस यूं ही लेकर आई कि अगर कोई चीजें गड़बड़ हो गई तो फिर क्या होगा, इसलिए मैं बस सिक्योरिटी के लिए लेकर आई। जॉर्ज इस वक्त ये बातें मान जाता है। अब तक यहाँ पे लॉकवुड और लूसी ग्रेवयार्ड के अंदर पहुंच चुके थे और इस जार को कहते हैं कि चमकना थोड़ा कम करो, इतना ज्यादा चमकोगे तो हर किसी को पता चल जाएगा। और यहाँ पे ये पागलों की जैसे जार अंदर से चिल्लाने लगता है कि मैं मेरे मास्टर के पास आता जा रहा हूँ, मैं खुद को शक्तिशाली फील करता जा रहा हूँ, वो बस आस पास है, सारी चीजें बिल्कुल बदल जाएगी, तुम में से कोई जिंदा नहीं बचेगा। अब इस जार को चुप करा के ये दोनों ही उस चर्च के बिल्कुल दरवाजे पे खड़े थे। नहीं पता था कि अंदर जाने का कोई रास्ता होगा, अंदर बहुत सारे लोग होंगे, कुछ तो गड़बड़ चलेगा। और ये दोनों हीरोइक एंट्री मार के अंदर जाएंगे। लेकिन जैसे ये दोनों दरवाजा तोड़ते हैं तो अंदर तो सारी चीजें बिल्कुल नॉर्मल थी, बिल्कुल पहले की तरह कि जैसे अंदर कोई आया ही नहीं है। अभी भी बिकरस्टाफ की बॉडी का जो कॉफिन था वो टूटा हुआ था, सारी चीजें नॉर्मल थी, लेकिन इन्हें अभी भी खुफिया दरवाजा नहीं मिल रहा था। तभी ये उसी ताबूत को देखने लगते हैं जिस ताबूत को उन्होंने पहले भी देखा था, और इन्हें याद आता है कि पुराने जमानों में सुरंगें हुआ करती थी और ऐसे खुफिया लिफ्ट भी हुआ करती थी। ये इसके अंदर एंटर करने ही वाले थे, लेकिन तभी फिट्स के बाकी के 3 बच्चे भी यहाँ पे आ जाते हैं जो कि किप्स के टीम के थे। इन्हें लगा था कि लॉकवुड और लूसी ने मिलकर किप्स के साथ कुछ तो करा है, जबकि लॉकवुड और लूसी बताते हैं कि हमें नहीं पता कि किप्स कहाँ पर है, लेकिन इस वक्त जॉर्ज भी इन्हीं के साथ में है, जो कुछ भी है ये दोनों साथ में है और बहुत बड़ी मुसीबत के अंदर है। तब जाके ये तीनों बात मान जाते हैं और अपनी तलवार नीचे रखते हैं और एक साथ में फाइट करने के बारे में सोचते हैं, क्योंकि इन्हें अपनी टीम से किप्स वापस चाहिए था और जॉर्ज तो खैर गायब था ही। लेकिन तब तक पता चलता है कि विंग्समैन के सारे के सारे लोग अपनी बोन ग्लास को ढूंढते हुए यहाँ पे पहुंच गए थे। लॉकवुड कहता है कि अगर हम लोगों ने यहाँ पे टाइम बर्बाद कर दिया तो बहुत ज्यादा देर हो जाएगी और हम जॉर्ज को कभी नहीं ला पाएंगे। पहले यहाँ पे लॉकवुड सोचता है कि वो जॉर्ज को ढूंढने के लिए जाएगा, लेकिन उसके बाद में लूसी कहती है ये काम मुझे ही करना पड़ेगा क्योंकि ये जो जार है यही मुझे रास्ता बताएगा और अगर जॉर्ज को बचाना भी होगा तो मैं बचाऊंगी, तुम यहाँ पे बाकी की चीजें संभालो। एक बहुत बड़े डिस्कशन के बाद में यही तय होता है कि ये सारे मिलकर विंग्समैन के लोगों से फाइट करेंगे और लूसी नीचे जाएगी। अब तक यहाँ पे विंग्समैन के लोग पहुंच चुके थे और यहाँ पे लॉकवुड के साथ में जो बाकी के फिट्स के 3 बच्चे थे ये सब मिलकर खतरनाक वाली फाइट शुरू कर देते हैं। कभी कौन पिट रहा था, लेकिन फाइट कंटिन्यूसली चलती ही रहती है। दूसरी तरफ हम लूसी को देखते हैं जो कि एकदम सही रास्ता देख के उसी बेसमेंट के अंदर चली जाती है और उसके बाद में आगे बढ़ने लगती है, रास्ता पूछने लगती है। ये सारी बातें वो जार से पूछती है कि आखिर उस बोन ग्लास में ऐसा है क्या, सारे लोग उसके पीछे क्यों पड़े हैं, इन सब चीजों का आखिर मतलब क्या है। जहाँ पे जार अब सब कुछ बताने लगता है कि ये जो बोन ग्लास है वो एक ग्लास नहीं है बल्कि एक विंडो है, एक अनंत दुनिया में जाने का दरवाजा है। अगर आप उसके अंदर देखेंगे तो आपको वो सारी चीजें दिखेंगी जो कि आप देखना चाहते हैं और उसके बाद में देखते ही जाएंगे। आप अपनी आंखों से उसे कभी नहीं देख सकते। अगर आपको उसे देखना है तो आपको उसे किसी और की आंखों से देखना पड़ेगा, तभी जाके आपको चीजें समझ में आएंगी। लूसी का दिमाग खराब हो जाता है कि अब समझ में आया कि पामेला बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट करने वाली है और वो एक्सपेरिमेंट जॉर्ज के ऊपर करेगी। लेकिन यहाँ पे जब सीन पामेला के ऊपर शिफ्ट होता है तो हमें पता चलता है कि जब उसने किप्स को पकड़ा था तो अब ये एक्सपेरिमेंट वो किप्स के ऊपर कर देती है और जॉर्ज खुद उसके हाथ पैर बांध के कहता है कि अभी कोई टेंशन की बात नहीं है, मैं तुम्हारे साथ हूँ, इतनी टेंशन मत लो। लेकिन जॉर्ज को खुद को भी क्यूरियोसिटी थी कि आखिर पामेला करना क्या चाहती है। वो पामेला से पूछता है कि आखिर आप क्या करना चाहती है, आपने इसका फेस मास्क क्यों लगाया है, आपने इसके हाथ क्यों बांधे हैं। जहाँ पे पामेला कहती है कि एक बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट होने वाला है जिसके तुम एविडेंस रहोगे, तुम बिल्कुल सामने रहोगे कि आखिर इतनी बड़ी चीज कैसे हो सकती है। मैं मेरे मास्टर बिकरस्टाफ को उठाने वाली हूँ, हम आखिर देखेंगे कि इस बोन ग्लास के अंदर क्या है, बहुत सारी चीजें होने वाली है, तुम उसके बिल्कुल सामने रहोगे, सोचो हम कितनी सारी चीजें अचीव करने वाले हैं। लेकिन जॉर्ज का दिमाग अब तक खराब हो चुका था कि पामेला ये सारी चीजें उसके साथ में करने वाली थी। अगर यहाँ पे किप्स नहीं आता तो इस बोन ग्लास के अंदर जॉर्ज को देखना पड़ता। लेकिन अब तक वो जॉर्ज को वापस से एक बार इन्फ्लुएंस कर देती है कि सब चीजें ठीक है, तुम इतना ज्यादा मत सोचो। लेकिन तभी यहाँ पे जो किप्स था वो जोर जोर से रोने लग जाता है और बोलने लगता है कि मेरे पास तो पावर्स बची ही नहीं है, मैं तो कुछ देख ही नहीं सकता, अगर तुम इस बोन ग्लास में दिखाओगे भी तो भी ये तुम्हारा बिल्कुल वेस्ट हो जाएगा, तुम आखिर मेरे ऊपर एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकती। ये बात जब पामेला को पता चलती है तो वो किप्स को एक धक्का मारती है और नीचे गिरा देती है और उसके बाद में जॉर्ज को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करती है कि अब उस बोन ग्लास के अंदर खुद जॉर्ज देखेगा। यहाँ दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लॉकवुड और फिट्स के जितने भी लोग थे वो विंग्समैन के लोगों के साथ में फाइट करते जा रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं हारते भी जा रहे थे क्योंकि जो विंकमैन था वो लॉकवुड के ऊपर हद से ज्यादा भारी पड़ रहा था। अब ये सारे के सारे एक कमरे के ऊपर चढ़ जाते हैं और उसके बाद सोचने लगते हैं कि आखिर अब ये विंग्समैन के लोगों से कैसे बच पाएंगे। लेकिन तभी लॉकवुड एक रास्ता निकालता है, वो ऐसी आत्माओं को बाहर निकाल देता है जिससे कि ये आत्माएं विंग्समैन के लोगों को पकड़ सके और उसके बाद में खुद भी भाग जाता है और जो ऊपर तीन बच्चे बैठे थे और उनको भी बिल्कुल सेफली बिठा देता है। सीन जिसके बाद में वापस से जॉर्ज के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि बस इस चेयर के ऊपर बैठ के जोर जोर से रो ही रहा था कि पामेला आखिर तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, मुझे हर कोई यूजलेस समझता है। जबकि पामेला कहती कि तुम यूजलेस कहाँ हो, तुम मेरे इतने काम आने वाले हो, तुम तो एक हिस्ट्री का बहुत बड़ा एग्जाम्पल होने वाले हो। जहाँ पे अब जॉर्ज कहने लगता है कि मुझे हर कोई यूजलेस ही तो समझता है, मुझे बस एक गाड़ी का थर्ड व्हील समझा जाता है। वो लूसी और लॉकवुड के बारे में भी कहता है कि वो दोनों तो मुझे कुछ भी नहीं समझते, इसी के कारण आज मैं यहाँ पे फंस गया हूँ। यहाँ पे अब तक लूसी पहुंच गई थी, वो ये सारी बातें सुन के बस रो रही थी कि वो जॉर्ज को बचाना चाहती है, लेकिन इतनी ही देर में जो बिकर स्टाफ था उसका एक बहुत बड़ा सोल निकल के बाहर आ जाता है और कहीं ना कहीं लूसी के ऊपर अटैक करने ही वाला था। यहाँ पे लूसी और जॉर्ज दोनों को पता चलता है कि आखिर बिकर स्टाफ की बॉडी यहाँ पे क्यों आई है, बिकर स्टाफ की बॉडी से लेना देना क्या है। लेकिन इतनी ही देर में अब यहाँ पे पामेला भी आ जाती है। बिकर स्टाफ का जो सोल था वो ज्यादा आगे तक नहीं जा सकता था क्योंकि उसे बांध रखा था, लेकिन अब वो लूसी के ऊपर अटैक करने लग जाती है। लूसी कहती है कि आखिर तुमने उसे क्यों बंदी बना रखा है। लूसी कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली जॉर्ज से बात करने की कोशिश करती है कि तुम बिल्कुल भी यूजलेस नहीं हो, तुम सबसे अच्छे इंसान हो, अब तक के सबसे बेस्ट लड़के हो और अगर इस ग्लास के अंदर किसी को देखना चाहिए तो वो बिल्कुल मैं हूँ। मैं इस चीज को डिजर्व करती हूँ क्योंकि मैं तीसरे ग्रुप से बात कर सकती हूँ, भूतों की दुनिया में रह सकती हूँ, उनसे सब कुछ कम्युनिकेट कर सकती हूँ। मैं जैसे कि मैरी थी, यानी कि मैरी ने जो बुक लिखी थी, तो लूसी कहती है मैं भी वही हूँ, तुम्हें इस लड़के को छोड़ना पड़ेगा, इसकी हालत तो देखो, सिर्फ एक झलक से ये इतना पागल हो गया, इतना इन्फ्लुएंस हो गया है, इसकी जान बख्श दो, तुम्हें अगर किसी को दिखाना है तो मुझे दिखाओ। जहाँ पे पामेला कहती है कि अगर तुम लोगों ने जरा सा भी नौटंकी करी या जरा से भी चालाकी करी तो तुम दोनों मरोगे। तब जाके जॉर्ज को समझ में आता है कि लूसी और लॉकवुड उसका बहुत ज्यादा ध्यान रखते हैं और उसकी जान बचाने के लिए लूसी खुद की जान की कुर्बानी देने वाली है। अब तक यहाँ पे लॉकवुड भी लूसी की जान बचाने के लिए और जॉर्ज को बचाने के लिए इसी जगह पे पहुंच चुका था, लेकिन उसका रास्ता गोल्डन ब्लेड रोक लेता है। लॉकवुड कहता है कि आखिर तुम चाहते क्या हो, हर बार मेरे सामने आ जाते हो। गोल्डन ब्लेड कहता है कि देखो वो ग्लास बोन तो सिर्फ और सिर्फ मेरा और तुम्हें पता भी नहीं है कि आखिर तुम कौन हो और किससे बात कर रहे हो। लॉकवुड कहता है कि मुझे पता भी नहीं करना है कि तुम कौन हो और किसके बारे में जानते हो और आखिर तुम्हारा क्या लेना देना है, लेकिन अभी तो मुझे जाना है और बहुत जल्दी जाना है। लेकिन ये गोल्डन ब्लेड कंटिन्यूअसली लॉकवुड के ऊपर अटैक करना शुरू कर देता है। इन दोनों के बीच में तलवारबाजियां होती है, लेकिन ये गोल्डन ब्लेड बहुत अलग अलग तरीके की चीजें कहता है कि तुम्हें पता भी है कि तुम कौन हो, तुम्हारे माँ बाप जिनकी कोई अहमियत नहीं थी, जिनकी कोई वैल्यू नहीं थी, वो भी मर गए, एक दिन तुम भी मारे जाओगे और तुम्हें कोई पूछेगा तक भी नहीं। यानी कि जो लॉकवुड के पेरेंट्स हैं उसका इस आदमी से कोई तो लेना देना है और ये आदमी उन्हें जानता है। जिसके बाद में ये गोल्डन ब्लेड लॉकवुड को शूट कर देता है और वहां से चला जाता है। इस वक्त हम देखते हैं कि जॉर्ज बस नीचे गिरा हुआ था और जो पामेला थी वो अपना एक बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट स्टार्ट करने वाली थी। वो लूसी को कहती है कि सामने देखो और उसके बाद में वो ग्लास से पर्दा उठा देती है, लेकिन लूसी ने बहुत ही सही मोमेंट पे अपना फेस घुमा लिया था, वो उल्टी खड़ी थी। पामेला चिल्लाने लगती है कि ग्लास के अंदर देखो, लेकिन लूसी ने यहाँ दिमाग लगाया और जो जार उसके पास में था उसे ऊंचा कर दिया, यानी कि जार के अंदर का जो एक मरी हुई सोल पहले से ही जो थी वो अब उस ग्लास के अंदर देखती है और जोर जोर से चिल्ला चिल्ला के रोने लगती है कि सब कुछ बर्बाद होने वाला है, सारी चीजें बिगड़ने वाली है, कुछ भी ठीक नहीं रहेगा, मुझे सबके बारे में दिखाई दे रहा है। लूसी को भी न जाने एकदम से क्या चीज क्लिक होती है और उसे अपने जितने भी पुराने केसेस थे, यानी कि जो लोग मर गए थे, जैसे कि उसकी फ्रेंड नॉरी थी, जेकब था, इंटर्नशिप करती थी, इसी के साथ में उसे लॉकवुड भी दिखा, यानी कि कई सारे सीन उसे दिखते गए और वो खुद ही बेहोश होकर ऑलमोस्ट नीचे गिर गई। ये सारी चीजें जॉर्ज नहीं देख पा रहा था और वो भागता हुआ आता है और उस ग्लास को धक्का देता है और वो बोन ग्लास वहीं पे गिर जाता है, जिसकी सारी पावर्स डीएक्टिवेट हो जाती है। उसके बाद वो लूसी को उठाने की कोशिश करता है कि लूसी उठो, अभी के अभी उठो। यहाँ पे पामेला भागती हुई आती है और इन दोनों को गालियां देने लगती है कि तुम पागल हो गए हो क्या, तुमने इस ग्लास को तोड़ दिया, ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज थी। लेकिन जैसे ही पामेला उस बोन ग्लास को उठाती है तो पता चलता है कि वो ग्लास वापस से जुड़ने लगा है और पामेला को उसने बुरी तरीके से अपने अंदर सोक कर लिया है, पूरी तरीके से खींच लिया है। एक मिनट के बाद में पामेला ब्लास्ट हो जाती है, गायब हो जाती है। अब हम कह सकते हैं कि उसकी बॉडी तो गायब हो गई थी, लेकिन जो उसकी सोल है वो उसी कांच के अंदर रह गई थी और वो ग्लास टूट गया था। लेकिन इस ग्लास के अंदर जो 7 आत्माएं बुरी तरीके से बंद करी गई थी मार पीट के और उनका कत्ल करके, वो सातों की सातों आत्माएं आजाद हो गई थी, इस हवाओं के अंदर उड़ जाती है। जॉर्ज और लूसी कहने लगते हैं कि आत्माएं हम पे अटैक नहीं कर रही है, देखो हम बचे हुए हैं। लूसी कहती है जॉर्ज को कि ये सब कुछ तुम्हारे कारण हुआ है, तुमने ही इन्हें आजाद किया है। लेकिन अभी भी प्रॉब्लम्स खत्म नहीं हुई थी। बिकर स्टाफ की जो सोल थी वो आजाद होकर इनके ऊपर बहुत बुरी तरीके से अटैक करने वाली थी। ये दोनों ऑलमोस्ट मरने वाले थे, लेकिन सही टाइम पे फिर से लॉकवुड पहुंच जाता है जो कि अधमरी हालत में था, लेकिन फिर भी वो बिकर स्टाफ के सोल को उस वक्त के लिए मार देता है और उसकी बॉडी के ऊपर एक चांदी की चेन डाल देता है ताकि उसकी सोल अभी के लिए तो रुक जाए। जिसके बाद लॉकवुड बताता है कि उसे गोली लगी है और उसे अब बस जल्दी इलाज की जरूरत है। जिसके बाद में लूसी और जॉर्ज लॉकवुड को उठाते हैं और साथ ही में किप्स को भी लेते हैं और सारे के सारे ऊपर चले गए थे। अब तक यहाँ पे डेपरेक के लोग पहुंच चुके थे, जो इंस्पेक्टर बार्नस थे वो पहुंच चुके थे और सारी चीजों को इन्वेस्टिगेट करने लगते हैं। यहाँ पे किप्स कहीं ना कहीं अब लूसी को thank you करता है और बताता है कि अगर आज लूसी नहीं होती तो शायद उन लोगों का पता नहीं क्या होता। लूसी कहती है कि कोई बात नहीं, वैसे भी हम सब लोग एक ही हैं। खैर अब तुम लोगों को पता तो चला कि हम लोगों की काबिलियत क्या है और तुम्हारे साथ जो हुआ वो अब कभी भी किसी को नहीं बताया जाएगा। खैर हम सब लोग एक साथ में काम भी कर सकते हैं। जिसके बाद में बार्नस आता है और लॉकवुड को पूछता है कि गोली तो मिल गई है, लेकिन आखिर तुम्हें जिसने मारा है तुम उसके बारे में कुछ बता नहीं पा रहे हो। लॉकवुड कहता है कि उस वक्त बहुत ज्यादा अंधेरा था और मैं नहीं देख पाया कि आखिर मुझे किसने मारा है। बार्नस इस केस को ऑलमोस्ट क्लोज कर चुका था और साथ ही में कहता है कि ये केस लॉकवुड के नाम हुआ क्योंकि लॉकवुड के तीनों लोगों ने, मतलब इन तीनों लोगों की कंपनी ने मिलकर सारी चीजें ठीक करी है और उन्होंने केस को क्लोज किया है। विंग्समैन को अरेस्ट कर लिया गया है, पामेला को ढूंढा जा रहा है, लेकिन लॉकवुड ने अपना दिल बड़ा किया और साथ ही में कहा कि फिट्स के लोगों ने भी हमारी उतनी ही मदद करी है तो आधे केस का क्रेडिट उन्हें भी मिलना चाहिए। जिसके बाद में 70-30 का रेशियो रखते हैं। बार्नेस भी हंसने लगता है और फिट्स भी कहता है कि चलो अच्छी बात है, तुमने हमें इस काबिल तो समझा। यानी कि फिट्स और लॉकवुड एंड कंपनी की दोस्ती तो हो गई थी। यहाँ से फिट्स के लोग अपने साथ चले जाते हैं, जॉर्ज और लूसी अपने साथ में लॉकवुड को लेके घर जाने लगते हैं। यहाँ पे हमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज रिवील होती है कि जो पेनेलोपी फिट्स है, यानी कि जो ग्रुप थर्ड से बात कर सकती है, अब तक की सबसे वन ऑफ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर, उससे गोल्डन ब्लेड आके मिलता है और कहता है कि मुझे माफ कर दीजिए, मुझे लगा था कि मैं बोन ग्लास आपके लिए ला पाऊंगा लेकिन वो टूट गया है, डेप्रेक के लोग उसे जलाने वाले हैं, न जाने वो किस हालत में होगा, यानी कि बोन ग्लास की बात हो रही है। साथ ही में ये बात भी होती है कि ये लॉकवुड को मारने वाला था लेकिन इसे नहीं पता कि वो जान से बच गया, लेकिन अगली बार वो ऐसा मौका बिल्कुल नहीं छोड़ेगा। पेनालोपी का कहना था कि ठीक है अभी जो हुआ जो हुआ, लेकिन वो ग्लास किसी के भी हाथ में नहीं आना चाहिए, हमें इन चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा। यानी कि एक बहुत ही खतरनाक डार्क प्लानिंग पहले से ही बैकग्राउंड में चल रही थी। जिसके बाद अगला दिन होता है, लूसी ये सारी चीजें नॉरी के लिए लिख रही थी, रिकॉर्ड कर रही थी कि एक बहुत ही भयंकर वाली चीजें इनके साथ में हुई, कई सारे केस सॉल्व करे, इन्हें नए दोस्त मिले और भी कई सारी चीजें, लेकिन जो भी है लॉकवुड एंड कंपनी एक साथ में है। जिसके बाद अब ये तीनों ही ब्रेकफास्ट टेबल पे आते हैं, बातचीत करने लगते हैं, सब एक साथ में खाना वगैरह खा रहे थे और पता चलता है कि जब से उस जार ने बोन ग्लास के अंदर देखा तब से उसके होश उड़े हुए हैं। अभी तक भी लूसी ने उससे बात नहीं की, न जाने वो वापस कब बात कर पाएगा और उस ग्लास के बारे में क्या कह पाएगा। इसके बाद में ये तीनों आपस में बातचीत वगैरह करने लगते हैं और फाइनली लॉकवुड बताना शुरू करता है कि मैं आज के बाद तुम लोगों से कभी कोई झूठ नहीं बोलूंगा, मैं हर चीज तुम्हें बता के ही करूंगा। मुझे जिसने मारा था उसके बारे में मुझे अच्छी तरीके से पता है, ये वही गोल्ड ब्लेड वाला है जो कि हमें पहले भी मिला था। लूसी कहती है कि क्या उसने तुम्हें वापस अटैक किया, आखिर वो चाहता क्या है? जहाँ पे लॉकवुड कहता है कि वो जो भी है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन है, क्योंकि वो मेरे माँ बाप के बारे में जानता है। उसने मेरे माँ बाप के लिए कहा कि जैसे वो मरे वैसे तुम भी मरोगे, उनका कोई वजूद नहीं था और तुम्हारा भी नहीं है। लूसी और जॉर्ज दोनों ही सुन के बहुत ज्यादा चौंक जाते हैं कि आखिर वो गोल्ड ब्लेड क्या जानता है और वो है कौन। साथ ही में लॉकवुड कहता है कि आज से कोई और सीक्रेट भी नहीं होंगे, मैं तुम्हें सब कुछ बताने वाला हूँ। जहाँ पे लूसी और जॉर्ज कहते हैं कि इसका मतलब तुम हमें व्हाइट रूम में लेके जाने वाले हो। तो लॉकवुड कहता है कि हाँ बिल्कुल, तुम लोगों ने सही सोचा। लूसी और जॉर्ज कहते हैं कि कोई जरूरत नहीं है, तो तुम चाहो तो अगर ये ना बताओ तो भी चलेगा। लेकिन लॉकवुड कहता है कि नहीं, अब मैं ये चीजें तुमसे नहीं छुपाना चाहता, हम लोग एक फैमिली है। और उसके बाद में लॉकवुड अपने साथ इन दोनों को लेके व्हाइट रूम की तरफ जाता है और दरवाजा खोल देता है। और इसी के साथ गाइज ये अमेजिंग वेब सीरीज यहीं पे खत्म हो जाती है। हालांकि इसका सीजन 2 बनना चाहिए और हो सकता है वो प्रोसेस में भी हो, लेकिन अभी तक इसकी कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, यानी कि सीजन 2 अभी तक नहीं बना है। सीजन 2 बनेगा तो उसके अंदर सबसे पहली चीज तो यही आएगी कि आखिर लॉकवुड की फैमिली का इस कमरे से क्या लेना देना है, कमरे के अंदर क्या क्या चीजें हैं। लॉकवुड और लूसी का बहुत अच्छा खासा सीन चल रहा था, इसी के साथ में पामेला गायब हुई थी तो बोन ग्लास से रिलेटेड उसका भी कोई ना कोई मैटर होगा। जो ये जार है, जार ने उस बोन ग्लास के अंदर क्या क्या देखा, ये भी एक टॉपिक हो सकता है। यानी कि सीजन 2 के लिए बहुत सारी चीजें सीजन फर्स्ट पहले से ही छोड़ के गया है। लेकिन let's see कि अब सीजन 2 कब तक आता है। तो गाइस आप लोग बताइए आपको ये सीजन कैसा लगा, सीरीज कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से ऐसी ही किसी अमेजिंग सीरीज में, तब तक के लिए टाटा।